Hello friends, welcome back in my new video. Myself S K Tigrewal और इस वीडियो में अपन लेके आए हैं Uttarakhand public service commission botany assistant professor exam 2017 का पेपर। इससे पहले अपन BOTANY की जो 50 क्वेश्चन है इसी पेपर की उसकी part-1 के अंदर में डिस्कस कर चुके हैं और अभी अपन जो 50 नेक्स्ट क्वेश्चन जो लेके आए हैं उसकी जो pdf है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उसके साथ ही जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो भी अवेलेबल होगा। तो जो भी स्टूडेंट पार्ट सेकंड को देख रहे हैं उससे पहले एक बार part-1 को ज़रूर देखें। तो सभी फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है जो भी ASSISTANT PROFESSOR की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं वो OBJECTIVE QUESTIONS हैं ज़्यादा से ज़्यादा सोल्व करें। तो अभी अपन स्टार्ट करते हैं। 50 क्वेश्चन तक अपन ने डिस्कस कर लिए थे, अभी अपन नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं 51 से। 51 fossil in which internal structures are best preserved as. तो जो फॉसिल्स की इंटरनल स्ट्रक्चर जो मिलती है अपने को अवेलेबल होती है वो किस रूप में प्रिजर्व्ड होती है या कौन सा मेथड है प्रिजर्व होने का, तो वो मेथड जो है वो अपना है पेट्रिफिकेशन। तो पेट्रिफिकेशन के द्वारा किसी भी फॉसिल्स या किसी भी ऑर्गेनिज्म की इंटरनल स्ट्रक्चर है वो अभी अपने को प्रिजर्व रूप में देखने को मिलती है। तो इसका राइट आंसर होगा पेट्रिफिकेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 52, the Rhynian flora is best seen in. तो जो राइनिया जो था या उसकी जो फ्लोरा था या उनकी डोमिनेंसी थी वो किस पीरियड के अंदर देखने को मिली थी अपने को या मिलती है, तो वो मिलती है डिवोनियन पीरियड के अंदर। डिवोनियन पीरियड के अंदर ये मोस्टली देखने को मिलते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 53, in Psilotum spore producing organs are called. कि साइलोटम का जो अपन टेरिडोफाइटा का इनिशियल जो मेंबर देखे अपन साइलोटम, तो साइलोटम के जो स्पोर्स प्रोड्यूसिंग ऑर्गन है जिसमें ऐसे ऑर्गन जिनके अंदर स्पोर्स का फॉर्मेशन होता हो तो वो जो ऑर्गन है वो क्या कहलाते हैं, सिनेंजिया कहलाते हैं। तो ये एक स्पेसिफिक है साइलोटम के लिए सिनेंजिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 54, cranial canal are found in stem of. तो जो क्रेनियल कैनाल है वो किसके स्टेम में प्रेजेंट होती है, तो वो होती है इक्विसिटम के स्टेम के अंदर। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा डी, इक्विसिटम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 55, heterospory is not found in. तो जो हेट्रोस्पोर्स हैं मतलब दो प्रकार के जो स्पोर्स बनते हैं एक माइक्रो और एक मेगा स्पोर्स, तो उसे हम हेट्रोस्पोरी कहते हैं। तो हेट्रोस्पोरी देखने को मिलता है स्लेजिनेला के अंदर भी, मार्सिलिया के अंदर भी और एजोला के अंदर भी। लेकिन जो लाइकोपोडियम एग्जाम्पल है वो कैसा है, होमोस्पोरी का एक एग्जाम्पल है, जिसमें बनने वाले जो मेल और फीमेल जो गेमिट हैं वो दोनों सेम होते हैं, तो वो होमोस्पोर कहलाते हैं। तो राइट आंसर आ जाएगा लाइकोपोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 56, स्लेजिनेला इज नोन फॉर, तो स्लेजिनेला जो है वो किसके लिए जाना जाता है, तो उसके एक स्पेसिफिक करेक्टर के बारे में इसमें दिया गया है, transfusion tissue, carinal canal, mucilage cells और ट्रेबिकुलेटेड एंडोडर्मिस। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ट्रेबिकुलेटेड एंडोडर्मिस, एक स्पेसिफिक करेक्टर है फॉर स्लेजिनेला। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, प्रोटोकॉर्म इज फाउंड इन, तो प्रोटोकॉर्म जो है वो किसके अंदर देखने को मिलता है, लाइकोपोडियम। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा लाइकोपोडियम, प्रोटोकॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 58, डेवलपमेंट ऑफ गेमेटोफाइट, क्या बन रहा है यहाँ पर, गेमेटोफाइट का फॉर्मेशन हो रहा है from sporophyte without the formation of spore, मतलब किसी भी स्पोरोफाइट से जब स्पोर बनते हैं और वो जर्मिनेट होते हैं तो गेमेटोफाइट बनता है, लेकिन यहाँ पर स्पोरोफाइट से क्या हुआ कि स्पोर्स का फॉर्मेशन नहीं हुआ, तो यहाँ पर स्पोर्स का फॉर्मेशन नहीं हुआ तो अपन क्या कह सकते हैं, विदाउट स्पोर के फॉर्मेशन, गेमेटोफाइट का फॉर्मेशन। तो यहाँ पर स्पोर्स अगर एब्सेंट है तो उसे अपन बोल सकते हैं ए स्पोर, मतलब स्पोर एब्सेंट। तो यहाँ पर इसका टर्म जोड़ के अपन बनाए तो एपोस्पोरी, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा एपोस्पोरी। क्यों, स्पोर किस कैसे हैं, एब्सेंट है इसमें, और डायरेक्ट जो स्पोरोफाइटिक जो सेल्स है उनसे क्या बन रहा है, डायरेक्ट गेमेटोफाइट का फॉर्मेशन किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जूट इज ऑब्टेन फ्रॉम, तो जूट जो है वो कहाँ किससे प्राप्त किया जाता है, तो वो किया जाता है कॉर्कस कैप्सुलरिस। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा डी, कॉर्कस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, botanical name of the plant that yield para rubber, तो जो पैरा रबर जो है या रबर है उसका फॉर्मेशन किससे किया जाता है, तो वो किया जाता है हेविया से, हेविया ब्रेसिलेंसिस। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा हेविया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 61, the centre of origin of rice is suppose to be, ये काफ़ी पूछा जाता है कि राइस का जो ओरिजिन सेंटर क्या है, तो उसका ओरिजिन सेंटर जो है वो है इंडियन एंड इंडो चाइना, इनका दोनों का जो कॉम्बिनेशन है इंडिया एंड इंडो चाइना, उसके अंदर इसका ओरिजिन माना गया है राइस का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, कोयर या कोर इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम, जो कोर जो नारियल की जट है या अपन जो, हम्म, आ, रस्सियाँ या कोई भी चीज़ें दरी और चटाई बनाने के लिए यूज़ में ले जाता है, कोर इज एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम, तो ये जो है वो मिजोकार्प से प्रोड्यूस की जाती है, एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम मिजोकार्प, मिजोकार्प से तैयार की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 63, which of the following is an essential oil. Essential oil कौन सा है? इनमें से एसेंशियल ऑयल है अपना, राइट आंसर आएगा बी, खुश ऑयल। खुश ऑयल कैसा है? एक एसेंशियल ऑयल का एक एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, from which part of the plant saffron is obtain. तो सेफ्रॉन जो है वो किससे ऑब्टेन किया जाता है? वो किया जाता है stigma and style tops, stigma and style tops. Right answer आ जाएगा इसका ए, सेफ्रॉन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Kufri Jyoti is an improved variety of, तो इसका नाम है कुफरी ज्योति, क्योंकि हर पेपर के अंदर एक ऐसे वेराइटी के नाम जरूर पूछे जाते हैं। Kufri Jyoti is a improved variety of potato, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा पोटैटो। पोटैटो की एक इंप्रूव्ड वेराइटी है कुफरी ज्योति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, in eukaryotes electron transport and oxidative phosphorylation take place. ETS कहें और ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन कहें तो कहाँ पे होती है? तो ये होती है माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन में। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा A, mitochondrial inner membrane. Next question देखें, 67, the lac operon is induced. तो लैक ओपेरॉन को नॉर्मली अपन इंड्यूसिंग मॉडल के रूप में भी जानते हैं कि लैक ओपेरॉन में जैसे ही अपन लैक्टोज की अमाउंट बढ़ाते हैं वैसे वैसे जीन है वो एक्सप्रेस होना स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि इसको लैक्टोज को क्या करता है वो ब्रेकडाउन करता है, ब्रेकडाउन करके गैलेक्टोज और ग्लूकोज का फॉर्मेशन करता है, जिसके कारण से उसको एनर्जी अवेलेबल होती है बैक्टीरिया को। उसी प्रकार से जो लैक्टोज है, लैक्टोज के जो मॉडिफाइड फॉर्म है उसे क्या बोलते हैं, एलोलैक्टोज। तो allolactose act as a inducer for lac operon. तो इसका राइट आंसर आ जाएगा allolactose. Next question 68, a polypeptide is assembled on. तो पॉलीपेप्टाइड का जो फॉर्मेशन है वो किस पे किया जाता है? तो पॉलीपेप्टाइड का हमेशा फॉर्मेशन किया जाता है राइबोसोम्स, राइबोसोम की सहायता से या राइबोसोम पर फॉर्मेशन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 69, which of the following is common name of ascorbic acid. तो एस्कॉर्बिक एसिड का कॉमन सा नेम है, तो अपन सभी जानते हैं भी विटामिन सी को अपन क्या बोलते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड बोलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 70, which of the following does not have nucleic acid. ये एकदम सिंपल सा क्वेश्चन है। न्यूक्लिक एसिड किसमें नहीं है? माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, न्यूक्लियस, तीनों में जेनेटिक मटेरियल प्रेजेंट होता है, लेकिन लाइसोसोम जो है उसके अंदर नहीं होता है। ये हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स का कलेक्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 71, Kranz anatomy is found in. ये काफ़ी कॉमन क्वेश्चन है जो काफ़ी एग्जामों में पूछे जाता है और चलता आ रहा है हमेशा से। तो क्रेंज एनाटॉमी जो है वो किस में देखने को मिलती है? सी फोर प्लांट्स के अंदर देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 72, which hormonal condition is responsible for the falling of the leaves. कि किसी भी प्लांट की जो लीव्स है उसको गिराने के लिए रेस्पॉन्सिबल जो हार्मोन है वो कंडीशन क्या रही होगी या क्या होगी। तो जैसे जैसे किसी भी प्लांट के अंदर ऑक्सिन हार्मोन है उसका सिंथेसिस करना बंद कर देती है वो लीफ धीरे धीरे, तो कुछ टाइम के लिए भी ऑक्सीजन की सप्लाई है वो अपर जो टिप पे जहाँ पे डोमिन अपन बनती है ऑक्सीजन कंसंट्रेशन, वहाँ से भी इसको कुछ टाइम के लिए लीफ के अंदर ऑक्सीजन का ट्रांसफ़र किया जाता है, लेकिन कुछ टाइम के बाद ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन धीरे धीरे बंद कर दी जाती है लीफ के अंदर, और जैसे जैसे ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन कम होती जाती है वैसे वैसे इथाइलिन की कंसंट्रेशन बढ़ने लगती है उस लीफ के अंदर। तो लेकिन यहाँ पर अपने इथाइलिन का रोल दिखाना नहीं है, यहाँ पर पूछा है जो कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग। तो ऑप्शन ए है decrease in auxin concentration, increase in auxin concentration, decrease in abscisic acid concentration, increase in gibberellic acid concentration. तो यहाँ पर अपना जैसे अपने अभी बात की उसके बारे में कि जैसे जैसे ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन कम होती जाती है वैसे वैसे लीफ जो है उसमें इथाइलिन की कंसंट्रेशन बढ़ने लगती है और लीफ है वो फॉलिंग हो जाती है या फॉल होती है या गिरने लगती है। तो इसका राइट आंसर आएगा decrease in auxin concentration. Next question देखें, root pressure in plant is caused by. तो सीधी सी बात है, रूट प्रेशर जो है कि एक मोटर की तरह वर्क करती है रूट के अंदर, एक सिस्टम है जो एक मोटर की तरह वर्क करता है जिसके कारण से जो वाटर है वो ऊपर की तरफ सप्लाई करता है या फोर्सली ऊपर की तरफ भेजता है। जैसे अपन एक्सपेरिमेंट भी देखते हैं कि कोई भी जो शॉर्ट प्लांट्स हैं, हर प्लांट्स हैं, उनको अगर अपन, अपन रूट के कुछ इंच ऊपर अगर अपन उसको कटिंग करते हैं स्टेम को, तो वाटर है वो निकलने लगता है। इसका मतलब वाटर क्यों निकल रहा है, ऊपर को खींचने वाला भी नहीं है। तो इसका सीधा सा लॉजिक है कि नीचे कोई ना कोई एक प्रेशर क्रिएशन है या प्रेशर क्रिएट हो रहा है जिसके कारण से वाटर ऊपर की तरफ भेजा जा रहा है। तो यहाँ पर कौन सा एब्जॉर्प्शन है ये, तो ये कॉज्ड बाय एक्टिव एब्जॉर्प्शन। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा एक्टिव एब्जॉर्प्शन।
बी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the first carboxylation product of C three plants is. तो सी थ्री प्लांट्स का फर्स्ट प्रोडक्ट कौन सा होगा? तो वो होगा थ्री फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। ये अपने कॉमन जानते भी हैं अपन कैल्विन साइकिल का, three phosphoglyceric acid. Next question देखें, legume root nodule contain leg haemoglobin. तो अपन जानते हैं जो लेग्यूम्स के प्लांट्स हैं उनके रूट के अंदर क्या प्रेजेंट होती है, नोड्यूल्स, और नोड्यूल्स के अंदर एक लेग हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन प्रेजेंट होती है, जिसके कारण से नोड्यूल्स का कलर है मोस्टली पिंक या रेड कलर का दिखाई देता है। तो leg haemoglobin its function is to be regulate. उसका फंक्शन क्या है? क्योंकि नोड्यूल्स है उनके अंदर नाइट्रोजन फिक्सेशन किया जाता है, नाइट्रोजन फिक्सेशन होता है, और नाइट्रोजन फिक्सेशन होने के कारण से वहाँ पर ऑक्सीजन की कंसंट्रेशन हमेशा अपने को मिनिमम मेंटेन करके रखनी पड़ती है। तो ऑक्सीजन को मेंटेन करने के लिए या उसकी कंसंट्रेशन को कम करने के लिए यहाँ पर प्रेजेंट होता है लेग हीमोग्लोबिन, और लेग हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन बाइंडिंग कैपेसिटी प्रेजेंट होती है। जैसे अपने अंदर हीमोग्लोबिन है, सेम उसी प्रकार से उसमें भी ऑक्सीजन की कैपेसिटी या ऑक्सीजन बाइंडिंग कैपेसिटी पाई जाती है। तो जो लेग हीमोग्लोबिन है वो ऑक्सीजन कंसंट्रेशन को मेंटेन करता है या रेगुलेट करता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 76, the concept of ecosystem was put forth by. तो जो इकोसिस्टम का कंसेप्ट है वो किसने दिया था? तो वो दिया था ए जी टेंसले। तो ये तो सीधे सीधे साइंटिस्ट के नाम है, ए जी टेंसले। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, synchronization of phenological behaviour of species and different factor of the environment is known as. तो जो जैसे अपन कोई भी बिहेवियर शो करते हैं, कोई भी बर्ड है या फिर कोई भी एनिमल्स है या ह्यूमन है, जो स्पेशल इवेंट या स्पेशल फंक्शन या स्पेशल बिहेवियर शो करते हैं पर डे के अंदर या पर अपने एक टाइम टेबल के अकॉर्डिंग, तो उनका जो इन्वायरमेंट के साथ में इंटरेक्शन है वो कैसे डिसाइड करते हैं वो अपना कि इस टाइम पे ये काम है या इस टाइम पे कैसे क्या करना उनको, तो वो जो है वो किया जाता है अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक के अकॉर्डिंग। तो अपना इस फंक्शन जो है बिहेवियर फिनोमिना का, तो वो किसके द्वारा कंट्रोल किया जाता है? वो कंट्रोल किया जाता है बायोलॉजिकल क्लॉक के द्वारा। तो इसका राइट आंसर जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the food chain starting from dead organic material to micro organism is known as. तो कोई भी जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो अपना फूड चेन को स्टार्ट करते हैं कहाँ से? डेड ऑर्गेनिक मैटर से। तो डेड ऑर्गेनिक मैटर से यदि वो स्टार्ट करते हैं तो उस फूड चेन को अपन क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं डेट्राइटस। डेट्राइटस हमेशा डेड ऑर्गेनिक मटेरियल से स्टार्ट होने वाली फूड चेन का एग्जाम्पल है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Kaziranga national park is famous for, तो काजीरंगा नेशनल पार्क है वो किसके लिए फेमस है? अपने जो एक सींग वाला जो गेंडा है या one horn rhinoceros, one horn rhinoceros के लिए फेमस है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 80, the earth summit held at Rio de Janeiro in 1992 result in, तो इनके द्वारा क्या डिसाइड किया गया था? कन्वेंशन ऑफ बायोडाइवर्सिटी, कि बायोडाइवर्सिटी को कैसे कंट्रोल करना है, बायोडाइवर्सिटी को कैसे मेंटेन करना है, बायोडाइवर्सिटी को डैमेज होने से कैसे बचाया जा सकता है, तो उसको इसके बायोडाइवर्सिटी का मेन मुद्दा इसमें रखा गया था अर्थ समिट के अंदर। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम के अंदर वैसे मोस्टली पूछा जाता है। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा C, convention of biodiversity. Next question 81, which category of pyramid can be never inverted, कि ऐसा पिरामिड कौन सा जो कभी भी उल्टा नहीं होता है, हमेशा अपराइट होता है या हमेशा सीधा होता है। तो एनर्जी का एक पिरामिड ऐसा है एक्सेप्शनली जो हमेशा अपराइट या सीधा होता, कभी भी उल्टा नहीं होता है। और जितनी पिरामिड है उनके कहीं ना कोई ऐसी कंडीशन होती है कि कुछ स्टेज पे जाकर वो इन्वर्टेड शो कर सकते हैं, लेकिन एनर्जी का कभी भी इन्वर्ट शो नहीं होता है, वो हमेशा अपराइट शो करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, red data book gives information regarding, red data book give information regarding, तो किसकी इंफॉर्मेशन देता है रेड डाटा बुक? तो वो देता है threatened species, endangered species, vulnerable species and all of these. तो ये तीनों प्रकार के जो इन्फॉर्मेशन है वो देता है, तीनों इस प्रकार की जो कैटेगरी है उनकी इन्फॉर्मेशन देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन 83, in the pyramid of number herbivores occupy, जो हर्बीवोर्स हैं उनका पिरामिड के अंदर कौन सा नंबर पे अपन रखते हैं, कौन से नंबर पर रखते हैं इनको? तो जो हर्बीवोर्स है वो हमेशा सेकंड नंबर पे होता है, क्योंकि फर्स्ट नंबर तो आएगा उसका प्रोड्यूसर का। जैसे ग्रीन ग्रासेस है, एल्गी है, जो अपना फूड जो है वो खुद बना सकते हैं, तो सभी प्रोड्यूसर्स हैं वो तो फर्स्ट लेवल पे आ जाएंगे, फर्स्ट पोजीशन पे आ जाएंगे, और उनको जो खाने वाले हैं हर्बीवोर्स वो सभी आ जाएंगे सेकंड पोजीशन पे। तो इनकी हमेशा कौन सी पोजीशन होती है? सेकंड पोजीशन होती है। Right answer B. Next question देखें 84, which one of the following is the first national park of India? तो इंडिया का जो फर्स्ट नेशनल पार्क है वो कौन सा है? कॉर्बेट नेशनल पार्क। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा C, Corbett national park. Next question देखें 85, which is the best method of separation of plasmid DNA and bacterial chromosomal DNA? तो जो डीएनए को सेपरेट करने के लिए जो बेस्ट मेथड है वो कौन सा है? इथिडियम ब्रोमाइड, कैल्शियम क्लोराइड, मतलब caesium, ethidium bromide, caesium chloride density gradient centrifugation, B X-ray diffraction technique, colony hybridization, western hybridization. ये चीज़ें बाद की है जो आइसोलेशन होने के बाद में आइडेंटिफिकेशन करने के लिए, या लेकिन यहाँ पर जो अपने वो पूछा है वो पूछा है सेपरेशन। तो सेपरेशन के लिए ethidium bromide, caesium chloride density gradient centrifugation is the best method for DNA isolation. तो इसका राइट आंसर आ जाएगा, वो आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 86, restriction endonuclease enzyme was discovered by. तो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम को डिस्कवर किया गया था अर्बर, स्मिथ एंड नाथन्स। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा बी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ये पूछा जाता है एग्जामों में। Next question 87, which of the following is an non PCR based method. ये काफ़ी अपन ने जितने पेपर सोल्व किए उनमें मोस्टली पेपर के अंदर ये क्वेश्चन देखने को मिल रहा है कि कौन सा ऐसा है जो पीसीआर बेस्ड नहीं है, और हर क्वेश्चन में अपन देखे भी हैं। रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म जो है वो रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के ऊपर डिपेंड एक मेथड है और इसका नाम भी है रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट लेंथ पॉलीमॉर्फिज्म। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा डी, जिसमें पीसीआर की आवश्यकता नहीं पड़ती है, ये केवल रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेज एंजाइम के ऊपर बेस्ड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 88, how many grams of indole acetic acid are needed to prepare a litre of 0.01 M solution of indole acetic acid. तो इंडोल एसिटिक एसिड का जो मोलिकुलर वेट है वो कितना दिया है, 175 दिया है। तो सीधा से है, अगर अपन 1 एम का बनाएंगे तो 175 ग्राम को 1000 लीटर के अंदर, 1000 मतलब एम एल के अंदर या 1 लीटर के अंदर अपन डालेंगे तो वो कितने बनेगा, 1 एम का सॉल्यूशन तैयार होगा। 175 ग्राम को 1 लीटर में डालेंगे तो 1 एम का सॉल्यूशन तैयार होगा। यहाँ पर सॉल्यूशन पूछा है 0.01 एम का, तो 0.01 एम का अगर सॉल्यूशन बनाएंगे तो 1 लीटर में कितना डालेंगे, तो वो डालेंगे अपन 1.75 ग्राम, तो वो अपना आ जाएगा 0.01 एम का सॉल्यूशन। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 89, which of the following was responsible for the Bhopal gas tragedy. तो भोपाल गैस ट्रेजेडी के लिए रेस्पॉन्सिबल जो फैक्टर है वो कौन सा है, मेथाइल आइसोसाइनाइड। मेथाइल आइसोसाइनाइड जो है वो इसके लिए फैक्ट, रेस्पॉन्सिबल फैक्टर था।
जो गैस है मिथाइल आइसोसाइनाइड, जिसके कारण से ये भोपाल कांड जो हुआ था, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ये काफ़ी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, Bhopal gas tragedy. Next question देखें 90, which sequence is palindromic sequence. तो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस अपन किसे कहते हैं कि डीएनए की कोई भी ऐसी सीक्वेंस हो जो लेफ्ट और राइट साइड से देखने पर सेम रीडिंग आती हो या सेम न्यूक्लियोटाइड की सीक्वेंस देखने को मिलती हो। सेम भी हो सकती है या जस्ट ऑपोजिट भी हो सकती है। जैसे अपन देखें ए ऑप्शन देखें 5 prime A C G G G A T T C G C, तो ये कहीं भी एक दूसरे को जस्ट ऑपोजिट शो नहीं करे दोनों एंड, 5 प्राइम और 3 एंड। और बी ऑप्शन देखें सी सी ए टी टी, तो सी सी जो है वो भी नहीं टी टी के साथ कोई कॉम्बिनेशन शो नहीं कर रहा। सी ऑप्शन देखें सी सी ए जी जी, अब ए किसी के साथ कॉम्बिनेशन नहीं कर रहा, सी सी जी जी के साथ कर रहा है लेकिन ए नहीं कर रहा। अब फिफ्थ देखें, यहाँ पर देखें ए जी जी सी सी टी, ए किसके साथ करेगा, टी के साथ, जी जी किसके साथ करेगा, सी सी के साथ। तो दोनों एंड कैसे हैं, left to right just opposite हैं और पैलिंड्रोमिक शो करते हैं। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा फिफ्थ, मतलब D. Which of the following has triploid set of the chromosome in angiosperms. तो एंजियोस्पर्म्स में ट्रिप्लोइड स्ट्रक्चर है वो कौन सी होती है, तो वो होती है एंडोस्पर्म, अपन सभी जानते हैं। तो राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 92, the example of composite fruit is. तो जो कंपोजिट फ्रूट है वो किसमें देखने को मिलता है, कौन सा एग्जाम्पल उसका, तो वो आ जाएगा जैक फ्रूट। जैक फ्रूट कैसा एग्जाम्पल है, कंपोजिट फ्रूट का एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 93, which of the following produce a syn zoospore. तो सिन जूस्पोर जो है वो किसमें देखने को मिलता है, तो वो देखने को मिलता है वाउचेरिया के अंदर। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा सी, वाउचेरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 94, how many nitrogen fixing genes have been reported in Klebsiella. तो क्लेबसिएला जो माइक-, ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उसके अंदर कितने जीन नाइट्रोजन फिक्सेशन के जीन देखने को मिलते हैं, तो वो दिखते हैं 17 जीन जो होते हैं वो इसमें प्रेजेंट होते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, which of the following objective lens in a microscope is known as oil immersion lens. तो नॉर्मल अपन देखते हैं टेन एक्स पे देखते हैं, फोर्टी एक्स पे देखते हैं, सिक्सटी एक्स पे देखते हैं। इनमें जब भी देखते हैं अपन किसी भी ऑयल या किसी भी एक्सेस चीज़ों की आवश्यकता नहीं पड़ती है स्लाइड्स को देखने के लिए, किसी भी चीज़ को ऑब्जेक्ट को देखने के लिए। लेकिन जैसे ही अपन माइक्रोस्कोप के ऑब्जेक्टिव लेंस को रोटेट करते हैं हंड्रेड एक्स पर, तो हंड्रेड एक्स पर अपन डायरेक्ट नहीं देख पाते हैं और हंड्रेड एक्स पे देखने के लिए अपने को एक ऑयल की आवश्यकता पड़ती है या ऑयल की लेयर की या ऑयल इमर्सन की आवश्यकता पड़ती है। तो ये होगा हंड्रेड एक्स पर ऑयल इमर्सन लेंस की आवश्यकता पड़ती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, who gave the fluid mosaic model of the cell membrane. तो सेल मेम्ब्रेन का जो मोजेक मॉडल है वो किसने दिया था? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा Singer and Nicolson. Next question देखिए 97, which of the following condition the rate of transpiration will be maximum. तो ट्रांसपायरेशन जो रेट है या क्या है, अपन अपन ट्रांसपायरेशन कहें कि किसी प्लांट की लीफ से वाटर का लॉस होना, तो ये कंडीशन कब मैक्सिमम होती है? तो ये तब होती है, हम्म, इसमें देखा जाए, soil is wet and atmosphere is dry. तो सही बात है, सॉइल जैसे कैसी हो, भीगी हुई वेट हो, नमी हो, जबकि एनवायरनमेंट कैसा हो, एकदम सूखा हुआ हो। एनवायरनमेंट सूखा हुआ है तो सीधी सी बात है कि जो वाटर है वो कहाँ से लॉस होगा, प्लांट की लीफ से लॉस होगा, और वो वहाँ से एब्जॉर्ब करेगा वाटर को एनवायरनमेंट। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा ए, कि सॉइल जब नमी वाली हो और एटमॉस्फेयर एकदम सूखा हुआ हो तो वहाँ से ट्रांसपायरेशन सबसे अधिक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 98, which of the following type of genetic changes can produce an oncogene. Oncogene is a gene responsible for tumour and cancer causing. तो जो ऑन्कोजीन का फॉर्मेशन किस प्रकार से हो सकता है, या जैसे अपन नॉर्मली बात करें कि प्रोटो ऑन्कोजीन जो है वो प्रोटो ऑन्कोजीन नॉर्मल सेल्स में वर्क करने वाला एक जीन होता है, लेकिन उसमें जैसे ही मॉडिफिकेशन होता है या म्यूटेशन होता है तो वो किसमें कन्वर्ट होता है, ऑन्कोजीन में कन्वर्ट हो सकता है। तो ऑन्कोजीन का फॉर्मेशन के लिए रेस्पॉन्सिबल जो कंडीशन है वो जीन एम्प्लीफिकेशन हो सकती है, मिससेंस म्यूटेशन हो सकता है, क्रोमोसोमल ट्रांसलोकेशन हो सकता है। तो ये तीनों कारण जो है वो proto oncogene convert into oncogene के लिए रेस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। तो इसका राइट आंसर आ जाएगा all of these factors. Next question देखें, according to some finding the reason for a continuous decreasing the population of vulture could be due to the consumption of which. तो जो वल्चर है या जो गिद्ध है या जो चील है, जो आसमान में हम जो उस टाइम पहले जो देखते थे कितनी उड़ती रहते थे या गिद्ध जो कितने दिखते थे, आजकल देखा जाए तो धीरे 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 उनकी कंसंट्रेशन या पॉपुलेशन है धीरे धीरे कम होती जा रही है। तो उसका एक सर्वे देखा गया, तो सर्वे के अंदर देखा गया कि किस कारण से या क्या ऐसा ये कंजप्शन करते हैं, क्या खाते हैं जिनके कारण से इनकी कंसंट्रेशन धीरे धीरे या उनकी अमाउंट जो है जनसंख्या वो कम होती जा रही है। तो इनकी पॉपुलेशन कम होने का कारण जो सर्वे में बताया गया है वो है कि ये मोस्टली कंजप्शन के कारण हुआ है। किसके कारण से? डाइक्लोफेन।
डाइक्लोफेनेक। डाइक्लोफेनेक जो है उसको कंजप्शन या उसको खाने के कारण से इनकी पॉपुलेशन धीरे धीरे डिक्रीज होती जा रही है। तो इसका राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, और इस पेपर का अपन जो लास्ट क्वेश्चन की बात करें 100, during the formation of RNA at which site RNA polymerase bind to be the DNA molecule. तो डीएनए मॉलिक्यूल का जो ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट होता है तो उसमें आरएनए पॉलीमरेज जो है वो कहाँ पे बाइंड होता है, वो हमेशा बाइंड होता है प्रमोटर पर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा प्रमोटर। तो ये इस प्रकार से अपना ये जो लास्ट क्वेश्चन था। तो सभी फ्रेंड्स से रिक्वेस्ट है, जो भी फ्रेंड ASSISTANT PROFESSOR की तैयारी करें वो ज़्यादा से ज़्यादा BOTANY के क्वेश्चन है वो सोल्व करें और वीडियो को शेयर करें जो भी फ्रेंड्स इसकी प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको भी। और किसी प्रकार के डाउट्स हो जो कमेंट बॉक्स में आप कर सकते हो, तो उसके लिए भी अपन कोशिश करेंगे कि इम्प्रूवमेंट किया जाए। Thank you friends.